साथ स्रीयकाल, प्यारे दोस्तों, एल्डीडी टीवी ते तो हड़ा, सुवागत है, मैं प्रफेसर जस्वीर सेंग अपां पंजाबी विश्यराड सबंदत वाख वाख जो किताओं की पेपर हुन देया, उना दी त्यारी कर रहे हैं अधनक पंजाबी साहिदे जो कावता पाग या, ओधी त्यारी मेरा अजीज, मेरा प्यारा दोस्त सत्राम सेंग कैद करवा रहे है था नू, बहुत ही मेहनत करके ते कमाल दी समर्पन पावना देना ले, मैं था नू पाशादा एक लेक्चर पहला दे चुका हैं, जो मुडली पंजाबी जोड़ी आप अगला पाग बात विच करांगे, हुन मैं थोड़ा जा अपना एड़ा प्रौन दा सिस्टम हां, और पिछे लेके जा रहे हैं, आद काल दे, पंजाबी साहिदी शुरुवात कितों होई सी, ते आपां आई दे लेक्चर दे वैंच, पंजाबी सा पंजाबी साहिदी शुरू होंता है, आपां आज उर्थों गाले शुरू करनी है, ते वार्त कर्च नावाई वी मैल्दिंगा हैं आद काल दे वैच, पाशा के हो जही सी, होर बहुत कुछ ए होज़ेडे विशेश नुक्त दे लेक्च, पंजाबी साहिदी शुरू होंता ह तेने आपां को आज करांगे, ते प्यारे दोस्तों, एक बेंती के ए जो लेक्चर तो हानू बिल्कुल मौफ्त परवाइड हो रहे हैं, एदा जिते तुसे ही फैदा लेना है, उते अपने दोस्ता हानू अपने वर्गे अनेका होर विद्यार थी, हानू वी जोड़ो, ता आनके आपां अपने फर्जनू समझ दे होए के साड़ी माँ बोलिया, एदी गाल दूर तक जानी चाही दिया, जेसा नू माँ मौली वेच रुजगार मिलदाया, ता साड़ी मानवारी गाला, आखर दे उते, एस वीडियो दे उते, मैं कुछ उना दोस्तां दे, शक्सिया दे नाम लओंगा, जेना नू लाफजाएं दुनिया वल्लों बहुत जल्द सनमानत भी कीता जाओगा, तहां नू इपड़ाई, ए लाइव, ए वीडियो मुबारिक, तो आड़ा बहुत जल्द टेस्ट भी हो रहाया, आउ अपना सब्दों पहला पंजाबी साहे दी इतिह जेना दी जीवनकाल है गाया, 1888-1935 वी, उना दी नाली मौला बक्ष कुष्ता, जेना दा जीवनकाल है गाया, 1878-1955 इना ने पंजाबी साहे दी इतिहासकारी दे, मुडले यतंजरे को कीते सी लिखन दे, ठीक है जी, इना दी नालनाल कुछ अंग्रेज साहितकार जमें सर RICHARD TEMPLE दी कताब है किया, बड़ी दुरलब है, बड़ी कीमति है, उद्यों तेन जलते जिडिया शपिया से किया, leegend of the Punjab, leegend of the Punjab जिडिया सर RICHARD TEMPLE दी कताब है, वेरी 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 इंपोर्टेंट एफ प्रशन जड़ा प्रप्राइब बहुत वार आया उस्तों बाद डॉक्टर लाजवांती रामा कृष्ण ने सूफी कवता दे उते रिसर्च की तिया साहिदा थे हास लिखे आया पंजाबी सूफी पोईटिस्ट उनाने 1921 इना पंजा अना दा जिकर या उना दे वेच खोज विदियां इतिहास विदियां जब पंजाबी साहिदे इतिहास कारी दिखन दे बहुती तांग नहीं आउदा सी उना पूर साधन नहीं सी टेक्निका नहीं सी पर उना दिया एजनियार सार्चाने उना दी एजो इतिहास कारी दिखी की या एज दी कीमत बहुत या उस्तों गय अपात अब अब देया के पंजाबी दे प्रणे साहित नू एक्टे हासक परपेक विच रहा के उना धी तरती वार विकास दी वारता कलम बंद कारंदा सब तों मुढळा यतन देखो तरती वार वकास दी वारता नू कलम बंद कानदा सब्तों मुढला अल्डा यतन कीता या ओड़क्टर मोन सेंग दिवाना ने कीता तर्तीव वार उस्तों पहला अपां गल कर सकें कर चुकें बावा बोद सेंग जी मॉणा बश कुष्टा जी इनावारी गल कर चुकें पर तर्तीव वार जदों शब्द आ गयाना प्रोप पर अंग देना आड तो वो हनो सबतों पहला यतन जड़ा कीता सी ऑड़क्टर मोन सेंग दिवानाने कीता सी ड़क्टर मोन सेंग दिवाना दा जीवन कालेडिए और 1800 नड़े इस वितों लेके 1884 सविदा आया ठीक है जी ए चीजश तो इसी नोड कर निय ने यां जोड़ोंतों परफैसर किरपाण सीह सेल इस ट्रिंद्र सिंग नंदा दी भ convenient बढद एक तो बहुत साथ किया और धिक भी सॉथ पतामा क्या जा सकते अगे ओ कहेंडे हुआ कि डूक्टर मोन सेंग देवाना वी या किताबअ यह दो एहम किताबाँ नाम नोट कर लगो पंजाबी अदब दी मुक्तसर तारीःख डॉक्टर मोर्ण संग दी ये पहली कितावा दूर जी किताव दा जिकर को कर दे ये दे वारे बहुत वार पेपरा वेच आ चुका हर तरह दे पेपरा वेच एथो तब कि अंग्रेजी दे लिटरेचर वेच भी एक किताव दा जिकर आ चुका किताब द नाम हिस्ट्रियो पंजाबी लिटरेच्चर तयुँ अगलेंज़ी दे वैचे पंजाबी लिटरेच्र वारे किताब शब benevolence सी डौ्ट्टर मोर सेंग दे लिखी होई या तैई दा अनुवाद की ता जी काफी साल बाद प्रफेसर करपाल सेंग क सेल हो रानी ठीक है जी ते एस कताब वारे किहा जान दा के पंजाबी साहिद दा पहला परमान के तिहास एस कताब में लिख्या गया एस कताब वारे कताब दा ना एक कवरी द्वारा नोट कर लो हिस्ट्री ओफ पंजाबी लिट्रेचर जेनू पंजाबी साहिद दा पहला परमान के तिहास होन दा मान प्राप्तिया राइटर कोना डॉक्टर मोन सेंग दिवाना उन्हों अनवाद के ने किता प्रफेसर करपाल सेंग क सेल ने ठीक है जी पंजाबी विच इन उक्ता में नोट करना बड़ा पंजाबी विच पंजाबी साहिद दा इतिहास पहली वार के ने लिखिया उत्तरिया डॉक्टर गोपाल सेंग नी डॉक्टर गोपाल सेंग दर्दी नाम है ना दा पूरा इना जीवन का अला जी उन्नीसो सतारा तो लेके उन्नीसो नभी दा डॉक्टर गोपाल सेंग दर्दी ने पहली वार पंजाबी साहिद अतिहास पंजाबी विच लिखिया उस तो पहला पंजाबी विच नहीं लिखिया गया थी अंग्रेसी विच थी धोर पशावा विच थी लिखेन जी टे डोक्टर गुपार्ल संञ कदर दी एंक किताब है अधिजर पंजबबार डर्भकह उप सब तों पहला पंञाबी दे वेची मिन माप अगला नुक्ताय जी के 1929 पंजाब कुम's उचेरी सिक्षा में डिड़ी गालतुरी सी सब तों पहला उनेकोय कर बंददा राह खेल हो हो लेया सिगा ऑसी प्रफेसर करपाल संग सेजी ते उस वेले जदो पहली पहली तक ग्यानी अपां तुसी लेक्चर सोण आशेगा ग्यानी गर्मक सेजी तक उन्हां ने ग्यानी कीती होई श्तुम पर पड़ा है यह निस उस वेले 1999 इसी विदे मेंचे पहली वार ज्यानी तो अगली बड़ा इश्रू होई सी और पह पीछडी तक जानने है ते ओस वेले कितापां दी पंजाबी साहे दे इतिहास दी लोड पाई ता डॉक्टर दिवाना नू अधा आरबना आके बहुत सारे होर बड़ाना ने पंजाबी साहे दातिहास दीकन दा योगदन पाया उना वेच कोज नाम ने डॉक्टर सुरिंदर सिंग कोली ग्यानी हीरा सिंग धर्द ठीक है जी डॉक्टर सुरिंदर सिंग नरूला पूर भी बहुत सारे नाम ने जिमें डॉक्टर जी संग सीतल प्यारा संग पदम डॉक्टर इशर सिंग तांग इना दे नाम भी जिडे ने जिकर जोग ने अपना इना वारे अगले लेक्चरा देवेच गाला करांगे कि अपनजाब गतावा जी पनजाबी सहती उत्पतित विकास एदा लेख कह गाया प्रफेसर किरपाईसं कसेल। करपाल सेंग सेल पहला पंजाबी वेच्च में कारनवाडा उनिवेस्टिच टॉब कारनवाडा विद्यार्थी सी जो डॉक्टर मोन सेंग दिवाना दा विद्यार्थी सिगा ते इना ने जदो अपनी पहली पुस्तक लिखी पंजाबी साहे दी उत्पतिते रिकास ओदा सेगा के रचनावाडा वग्यानक दिस्ट्री कौन ते विशिलेशन कीता गया सेगा इस करके एक किताब बहुत जाल्दी मकबूल हो गई जिदी आजकल वी चार्चा बहुत हो रहिया पर क्योंके उन्नी सो चौन्ट इस वीदे वेच्च प्रफेसर करपाल सेंग कसेल नेतर वो पहुच लें दिया कि ये किताब डॉक्टर प्रमिंदर सेंग दिया ता ओना दी विया डॉक्टर प्रमिंदर सेंग उन्नी सो पजातों लेके उन्नी सो श्याट तक प्रफेसर करपाल सेंग सेल दिनार कामकार दे रहे से जोग दिन दे रहे ते उस तो बाद उना तो बा पाल रहे ने परफेसर करपाल संक सेल दे पंजाबी साहिद इतिहास कारे लिखन देवेच इत एंड विद्वान ने जिना ने सब्टों पहला दॉक्टर प्रमिंदर संग दूज्यते दॉक्टर गोविंद लांपा तीजिते इसतेंदर लिखिया नन्दा है जिना ने प्रफे लेना जी आपन एक दो कताबा होर करिए प्रफेसर करपार सेंग को सेव दियां तो दिवेज तवारीक संथ खाल सा दूज़ी है गिया मित्तर असाडड़े सेज यह भी नोट कर लगो प्रफेसर कर पार सेंग सेव दियां लिखियां भून जाने बाकी कताबा वारे जिदो अच्छ त्यार करांगे उद्वेज दसुगा में उन्हादी जंदगी वारे उन्हादी खोज वारे आज अपा पंजाबी साहिते इतिहास दी काल वंड़ गल करनीया होन सब तो पहला नुकता जिन्हों आपा कहने कथन एक कथन किस्दा है ता पहला कथन आपा पड़ देया जद असीं किसे पाशा दी समुच्ची साहित सिर्जना जां साहिते विकास नो उस पाशा नो बोलनवाने लोकां दे समाजक इतिहास दी गदी नाल मेल के आद तों वर्तमान तक अंकित कर दे हां ता एक साहित दा इतिहास बन जाता है एक थन ना परफेसर किरपार सेंग किस गेंद यह के जदों आपां किसे साहित कि सिर्जनानों किसे खिते दे लोकां दी जिन्दगी देनाद उना दे इतिहास देनाद जोड़के शुरूत लेके हांनता की जदों अव्यख देयां ओहीं उनादा साहित दा इतिहास बन जानदा I am a जड़ने अगला का थन जिड़ा है वह अपपड़ देया कि जित्थे किद्रे वी इस समाजी के तिहास गती विच कोई प्रा मोड जा परवरतन आ जानदा है जेड़ा साहे दे सुरूप जा सुबा आनों बदलन दे समरत बनदा है ता उसनों असी एक विशेश काल में थ लेंदे हां बहुत सुखी जी गाला ज अट यांताया ता ओर खातम हो जानदा खातम होंता मदम पैजानदाया तो नवे दौर दी गाल जड़ी लोगका आजा ज़ेशे ज्यादा परचल पर चलत हो जानदी गाभी अग्या जिवे शाम सूरीप सूरे आ या इस तरह सुच्च्च चाव्य गयां इस तरह सुच्च उना नो कोई ना दे के नखेडन दा यतन कर दे हां ता ओ साहिद दे इतिहास दी कालवांड हुंदी है। सदीजी काला के जदों किसे वेले किसे दौर विच या किसे समे कोई अचानक लेहर ओठ दिया ओ लेहर अपना इनक प्रवाव पादन दिया के पहला जो चल रहाया उदा प्रवाव काट जान दा नमे दौर दी शरवात हो जान दिया ता ओस वेले जो निखेड जो वंड कीती जान दिया ओही साहिदे तिहास दी वंड दा कदार बन दिया ठीक है जी अग्गे आपां अगला नुकता पड़ांगे अगला पॉइंट वेरी इंपोर्टेंट के साहिद नू कालांच वंडण दा कुदेश की या वेरी इंपोर्टेंट पहली गाल कटना आमाते प्रविर् अग्षा दी वेची आके वेखांगे ओदे अर्थ पदल जान देया ओएक संकेत बन जान दा जदो अपां समकाल समय वेचे वेख दिया उसे भी लेख दिया तो ओदे अर्थ कुझ वर होंदेया इस करके पहला नुक्टा आया कि कटना आमाते प्रविर्तिया दे विकास साहित रूप्त κάरव साहद कर्ठों घंच देखना सी लुस्त देवैलंपंगर यह सिर नोट 10 डियर्वेश्धेशं क्ला 501 त्लीय उन्यमें तेधिय त्रहीत्या वां विष्यलेशन कारना उते बारे इनिफोर्मेशन कठी करणा cautious करना एमी साहित नुक आomination वन्ञेन दा मौक। मुखडी गुच वोंग्ान कारना लेडे साहित नुक Xu काल आ antagram जहनना जवरूरिया एक उची आपकार ना होन अगे तुडिलएंन साहित काल वंड ते काल लादे नाम करन दे टंग या अधार किया वेरी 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 इंपोर्टेंट काल वंड ते काल लादे नाम करन दे टंग या अधार एक किमे वंडे जान दिया क्यों वंडे जान दिया किस तरह वंडे जान दिया देखो क्यों अधा उत्रता पहला मेल चुका तो अपा उदेश पाल लिया और किस तरह वंडेक है एवंड के में होई या जग किस तरह पंजाबी साहे दे इतिहास कारी दिखनवाणी लेखका ने वंड की ती या उनू आपा विखनाया सब्तों पहली गल एवंड के में हो सकत या किसे पर सैद लेखक नूदार अबनाया जा सकता जिवे गुरुनानक साहब हो गये ठीक है जी गुरुनानक काल जिनू अपा कहते निया इस तरह अबनाया जा सकता पर एवंड कारन लगें ख्याल रखना कि एहोजी वंड हर काल देवेच करनी पहूँगी हर दौर देव साहित सजणा दा प्रवाव सुचे काल दी साहित तारावते प्याहोवे वही पर सैद लेखक बंदाया पर एदा हर काल देवेच हर दौर देवेच एदा संबब नहीं हैगा इस करके ए नुक्ते नूँ अपा गल्त मनांगे कि एस तरह साहित इतिहासकाली प्रौपर नहीं ह चौर्णके हो सखडा हो तैहासक वैकि साशत नान collabor कात रहता हवे जाराजकरना आजिडाया ऊप सारे तर II वेच एद्धा होया है कि आधकाल वेच होया मद काल वेच भी होया जा अधकल भी एद्धा हो रहा जिन नहीं हो रहा ता एक आलवांड भी प्रॉपर नहीं स्रे लाग दी एवी गल्त आओगी अगे किसे प्रमॉख प्रविर्ती नूँ अधार बना के ए अपने को तीजा अपा कहिए के अध्यात मकवाद इन्हों बदा रवना लिए यह भी गल्सरी नहीं लगदी सई नहीं लगदी क्योंके एक प्रविर्ती नूँ अधार बना वांगे ताब बाकिसार प्रविर्ती यह अख्खों पुरूखे कार्निया पहणिया इस करके आपा इन्हों भी प् कि एव अंडवी जड़िया हो सही नहीं है कि पंजमा नुक्ता साहित दी उपजदी मात्रा दे अदारते कह रहा है कि केड़ी साहित दी श्रैनी जड़िया हो ज्यादा मात्रावज लिखी जा रही है कवता लिखी जा रही है नावल लिखिया कान लिखी जा रही है एस तराद साहिदी उपजदेदार थे ता एवांडवी मैं लगदा है कि प्रॉपर नहीं है कि इस तरह लेख कर दे रहे ने जजबाती इतिहास को वांड़िया साहिदी इतिहास को वांड़िया कुछ वग्यानक के तो और ते गिया जिनारा जिकर मैं गान जाके करोगा अग्यों केंदे है कि किसे सदीनों एकाई मैथ के पंजबी साहिदे इतिहास दी कालवंड़ हो सक दिया मैं लगदा है कि एवी कुना सार्थक वांड़ नहीं हैगी एही गल सदे पंजबी साहिदे जो के वग्यानी जिड़े ने इतिहास कारी लिख रहे ने उवी कह रहे ने इस करके क्योंके सदी दे अदा आर्दे उत्ते किसे साहिदी कालवंड करनी वो सार्थक नहीं हैगी, मलनो कि तुसी वी में सदी वे जन्म लेया, तुसी लिखना एकी में सदी वे शुरू कीता, इस करके तुसी प्रापर फैसला नहीं कर सागते कि तुसी किस सदी दे अदीन प्रापर विच्छे से, इस करके ये वांड वी जेडिया, वो सार्थक नहीं, अठमी, जिन्हों आपां किसी ना किसे हाद तक वग्यान कमान सागते हैं, ओ है साहित नू प्रातन, मद, अते अदनो काल्च वांड के पंजाबी साहित ये तिहास करी लिखी जा सकते हैं, होन तक दे, डौक्टर मोण संग देवाना, प्रफेसर किरपाल संग सेल, होर वाक्ष वाक्ष जेडिये विदवान होये ने, दर्दी साव, नुल्ला साव, इना सार्याने एस नू पदार मननने हैं, ता एक काल्वांड काफी हाद तक, पर मानिकता नहीं कहीं जा सकती, क्योंके कोई भी काल्वांड जेडिया, ओधा कितना किते वीक पॉइंट हुंदा, पर साहित नू प्रातन आधकाल जेनू करने हैं, उस्तुबद मद ते अधनक काल्वेच वांड के रिड़ी पंजाबी साहिते ते हास काली दिखी गई या, ओँ होन तक दी सब्तों परमानिका, आखरी नुकता के समुच्चे साहित नू प्रातन अते नुवीन काल्वेच वांड के वीजड़ाया, ओ विचार्या जा सकताया, पर ए सरव प्रवानित गल्ला नहीं है गिया, सरव प्रवानित कोई भी नुकता साथे सामने प्रवापर हाले तक नहीं आया, पर जो है प्रवापर वो हैगा या, साहित नू प्रातन मद अते अधनो काल्वेच वांड के वेखना, ठीक है जी? होड़ एक चीज होर, कि जदों आपां किसे साहित नू प्रातन मद अधनो काल्वेच वांड के वेख देयां, तक सानो नोट करना पऊगा, कि समाजिक इतिहास ना जोड के काल्वांड होनी चाहिए या, क्योंकि वड़ा कार्न किया, कि जदों आपां किसे वी साहित इतिहा समाजिक इतिहास, लोग का दी रैनी बैनी, विच्रण, उना दी आर्थिक, राइनितिक, सब्याचारक, जड़ी, परसांगिया, उनों उस्वेले दे साहित दे नाल, विशलेशन करके, समलत करके, फेर ही आपां किसे सिटे दे साहित इतिहास करी राज साथ देयां, ये नु परसा कर दार्थवाद दी द्रिश्टी तो वाच्यां पंजाबी साहित दे इतिहास दा आद बिंदू मद काल दे आगमन दे नार्ड ही अराम हुंता है। होड़े आपां अगले पॉइंट वाल वाद देयां, विशेश नुकता है, पंजाबी साहित दे इतिहास दा आद बिंदू लबड़ वाला आपां तुर्देयां, वेरी इंपोर्टेंट। डॉक्टर मोर संग दिवाना दे समय तक एखोज दे केंदर बिंदू सी, के गुरु नार्ग साहिब ही एस बाणी दा केंदर बिंदू आ, इत्थों ही पंजाबी साहित दा मोर्ड वाजदा। पर कार्ण की सी, के जेड़े बाबा शेख फ्री जीया, उना वारे एप परमसिगा, के जेड़ी गुरु गरांसा वेच बाबा शेख फ्री शक्र गांजीती बानीयां, वो उना दी नहीं है की। वो उना दे बार में पीर शेख ब्रह्म, जेना दा जनम टाइम है गाया, पीरियड, चौदा सौप याश्वी तों, पंत्रा सौप याश्वी शेख ब्रह्म जीदा। वो बाबा शेख फ्री तों बार में गदिन शीन सेगे। बहुते साटेड़े तिहास रिखनवाले, जिना दे वेच में नाम कुछ लेनाया, बाबा बॉद सेंग, डॉक्टर लार्यवांती रामा कृष्णा, मैकालफ पाईकान सेंग नापा, इना ने ए मन्या, कि वो बाणी जड़ी बाबा शेख फ्री जीदी गुरु ग्रु ग्र पर उस्तो बाद रिसार्च होई, पहला वी कुछ रिसार्चा दा अदा आरबनेया, कुछ फारसी दियां कताबानों अदा आरबना के जड़ो रिसार्च होई ता ए सिद्ध हो गया के बाबा शेख फ्री शक्कर गांज, जिना दा जीवन काल 1173 जनम, ते 1260 इस वी उना दा फानी संसार नों शड़ गया, ए जीवन काल उना दा है गया, इना ने ही जड़ी बाणी रचिया, गुरु ग्रांसा वेच दरजिया, ओ ओही बाबा शेख फ्री शक्कर गांज ने, जिना तो पंजाबी साहित दा मॉड बज़ दा, शुरुवात हों दिया, ते एस गल नों स सहज सुबा कताव देवेच एगल कहिया, डॉक्टर बनार सी दास जैन, उना ने पंजाबी जबान ते उस्जा लटरेचर कताव देवेच इना दा जिकर कीताया, इसनों इलावा अबदुल गफूर कुरेशी होनाने वी बाबा फ्रीद शक्र का जनों पंजाबी दे मुडल के साहितकार मन्ने आया, जिनन दा जनम 1173 इस वी तों 1260 सी देवेच होया, ठीक है जी, होन पहला मुद्दा सी के बाबा शेक फ्रीद बार में गद्दी निशीन, एक कदों मुद्दा सी जो दो डॉक्टर मोर संग दिवाना जी से के, उस वेले, उस तो बाद विदवाना न पहले प्रमानक कर लिया, उना वर या पागल कर चुक्किया, जिनन दी बानी गुरु ग्रान साहिव दे वेच दार जिया, ठीक है जी, ते डॉक्टर मोर संग दिवाना अपनी कताब दे वेच ए सिद कर देया, के पंजाबी दे पहले साहितकार नाथ जोगी सन, जिनना दा स समा आठमी, नौमी सदी वेच दा है गाया, आठमी, नौमी सदी दे वेच पंजाबी साहित दा मोड बाई दा, डॉक्टर मोर संग दिवाना दे अंसार, ते पहले पंजाबी दे सेहतकार है गया, नाथ जोगी, नोट कर लियो, आपका क्योंके एक निफ्रोजना नो दूर क काशित पंजाबी साहित दा तिहास दे पहले पाग दे पन्ना नंबर पैंड दे उपर लेखते या, के पंजाबी पाशा दी साहितक प्रमपरा नू पार दी संस्कृतक प्रमपरा दे वेदाना जड़ा, उनना ने जोड़ आया, ठीक है जी, वो कहन दिया के एदी रिगवेद दुनिया दा पहला गरान था, उदी रचना भी पंजाब दे दर्यामा दे कंडिया ते होई, ते बहुत सारा प्रमपराव जड़ाया, ओपंजाब दे खिते दा पे हा, ते पाशा जो अपरशा से गी ओस वेले दी, ओदा प्रमपराव ओस वेले दी साहितक तो पंजाबी पाशा जड़ी चाल्दी आ रहिया इदा जिकर मिलदा अगला कतना अपनोड करनाया जी ए पाशा विपाग पंजाबी सह दा इतिहास पाग पहला संसकरन दूज्या ते कान दा नाम है गया नाथ जोगियां दा साहित एदे वेच डॉक्टर मोन संग दिवाना द कतनेया पंजाबी साहित कोई नवा नहीं सी जनमेया सगों पहले क्लासिकल साहितां दा मादम ही बदल्या सी नोड कान दूद्वारा बोल दा के पंजाबी साहित कोई नवा नहीं सी जनमेया सगों पहले क्लासिकल साहितां दा मादम ही बदल्या सी मतलब कडीदार हर पाशा बोल चाल दी पाशा दे लेच्छ गोलेखृ जानता रहाया वोही साथ्डे अग्ये साथ्डे सामने समे समेते अदा रहाया ठीक है सबसे पहला नाथ जोगियां खा मिल कर रहाया मतलब आठमी नौमी सदीतों लेके बाबा शेख फ्रीद दा जनम जड़ाया ग्यारा सो त्रीसी वेच हुंता ते बारा सो श्याट इसी विताक उना दा जीवन काल है उस तो पहला दो जो रचना लिखी गई है उदे वेच नोट करो किडियां किडियां रचना वाया जोग ना जान लोग गीद जदा महांदरा केंदरी पंजाबी सी ते तीजी रचना वड़ी एहमा उश्यादा किस्सा सगा ससी पुन्नूदा उश्या कविदा नाया ससी पुन्नूदा किस्सा उने लिख्या सी ए आद काल दे वेच रचना हुई गया अग्ये सी मसूदा दिवान मम्मा मुला दाउद दा चांद नामा मुला दाउद दा चांद नामा जेडाया ओ साड़े आद काल दे वेच लिख्या हुई मिल दाया ते एहद मान दा सने रासक जेडाया ओभी एहद मान दा सने सने रासक साड़िया कुछ एहोजिया रचनावाया जड़िया पंजाबी साहित द ठीक है जी एकति अन्षक पंजाबी दा मिल्दा सी कुछ प्रोपर सी कुछ लेंदी दा प्रवाव से कुछ अश्चानी दा प्रवाव सी एससे पंजाबी दा मुडलिया रचनाम्ञा जिया मनिया गें Yak ते शिट्टा फिर एही निकड़िया के अठ्मी नौमी सदी जड़िया उपनजाबी साहित दा मौड बन दिया शुरवाद दा किंद्र बिंदु बन दिया ते एस समेच दिया लहरा मौकत और दे कार्जशील होन जाँ उन ओट कारन लवो एस वेले जोग पन थी जड़े आप जोगियां दा साहित कहने या दूजी लेर केड़ी जनमी एस वेले सूफी कवी पहले दौर दे सूफीयां दा साहित जड़ाया ओवी आद काल दे वेच ओन साहित दौर दे लान सांतकबीर जी, पखितरवधास जी पगध पीपा जी पखत नामदेव जी आद आद जड़े आ या आदकाल दे वेच ओनल वाने साठे पहत कवी ! उस नोब तो क्यां आजशीको लोग साहित मेलऄ प्ङत्छाथ लेरा ने इचार वงगीया ने जड़िय पंजाबी दे आद आद काल देवेचानो मिल दिंगाने। आप आज दे लेक्चर दे पिश्य डायर्ट कणिपाल दे यां का इसल रखकर दोगीं हों देने सक्षाइब। युद्हेब दे नियुकरत जोगीं के मृतमे एद के गाल देदिस हों जिना वेच बापा शेख फ्रीद, शाह सर्फदीन, बू अलीक लंदर, पखत नाम देव जी आद जिड़े ने उसाड़े आद कावदे वेचे आद काल दे साहिदे वेचे जिकर योग ने अग्यापअ तॉर्दियां वारते किसा लेच का उषय है उस्तोगे मसूद ते मुला दाओद आद जिड़े ने उसाड़े वारते किसा लेच कावदे समय दे हेगे ने उसनों बाद फोटकल कुझरच नामा दे लेखक ने जिमें खुसरो हो गया, कमाल हो गया आद आद जेड़े ने ए पंजाबी दे आद काल दे साहित कार जेड़े ने उस अर्डिकोल मिल देने होना आपा एक दो गला होर करांगे प्यारे दोस्तों उमीदा के तो ने लेक्चर बड़ा लाहे बंद होगा क्योंकि आद काल दे आपां गल करनी है, शुरुवात दे गल कर रहे हैं ते शुरुवात तो जो गल करांगे ता पंजाबी साहित दे इतिहास कारे नों कोखना पाऊगा उस तो बाद बड़ा सोखा, अपा नाथ जोगी पाल लांगे, सूफी का भी पाल लांगे फिर अपा गुर्मत का वाल लूँ आ जांगे, किस्सा का वाल लूँ आ जांगे, वार का वाल लूँ आ जांगे मद काल दियां वारत करचनामा पढ़ लागे इस तरह अपा लेडियां वाखष वाख चीज़ाँ बादविच कवर कर लाँगे पर जे बेसिक समझ जाओंगे तब बड़ा सौखा हो जुगा आद काल दियां को जो वारत करचनामा दा भी जिकर ओओ दा उदे बारे आपना बहुत जालुप पढ़ागे उस तो पहला आद का दियां रचनामा से गियां उन्हादा एक जिकर जो गाल सीगी के उन्हादी पाशा मुलतानी ते केंदरी पंजाबी सी एस पाशा दा उस वेले बहुत ज्यादा जोर सिगा दूजी गाल वक वक पशामा द कपला जोर से वर्खार लुप पंजाबी ल्हाज़े वेज टार के वरते गया सि मतलब और वस विले बेशक्र अर्बी फारसी यहित खोड़ पशामान दा बड़ा पनजाबी लहज़े वेच टार के वरतेआ गया सिग इंधिनaa के और मन्नी गई या पदेयां ते शब्दां दा नामकर्ण वी रगा अंसार उस वेले कीता गया अगली गल के बहुती जडी आदकाल दी कवताया उस लोक का शब्दां ते वारादे वेचे मिल दिया एक अल वड़ी नोड करन वाड़ी या ठीक है जी इस तो मेरा सरना नी एक अल न लोड करना वो उस तो माद जी पाशाया एस वेले दी सब्तों पहली गल के वो संत्पा खासी जिनू नात जोगियां थे पगताने वारतेया दू जी उस वेले लेंदी ते मुलतानी सी जिनू बापा शेख फ्रीजी ने वारतेया ती जी उस वेले जडी प्रमॉक सी लहोरी जी जाग केंदरी पंजाबी जेदी वारतों लोग कीता देवैच होई ये चीजा आधकार देवैच साधियां हून जा और तुसी आप देखो बापा शेख फ्रीजी ती रचना या किन्नी प्रमान के ते किन्नी सुल्जी होई साफ तक रखना या ये दा मतलब पहला के ते एहो जी ही रचना पंजाबी देवैच हुंदी रही या उदा मॉड़ पराणा या आपने कुर साहिदे इतिहास रिखन वेले अठमी नौवी सदी दा जिकर मेल दाया ये थों आपा मॉड मान देयां पर अधना को खोजा हो रही या या जेदे वेच रेगवेद काल तों ज पारेग़ा राकार्निया जिए ला जिकर मेल्दाएया सब्तों पेली है गौओ पंशड जिदा जिकर कीता या निरिंदर थीर ने बहुत वार पेपरां चाया निरिंदर थीर ने ऐगल पेर कीतिया के वारतकरचना आधकाः दी मेल दी आ नाम है गोर्ख उसच दाध मुद ह अगे है कि बापा शेख फ्रीद दा पदती नामा एदा जिकर कीता आया एदी खोज कीती या प्रिंसिपल प्रीतम सेंग नहीं ते तीजी साथे कोड़ वार्तकरचना जेड़ी मेल दीया ओ है एका दशी महातम जेदा जिकर कीता या डॉक्टर तर लोचां सेंग बेदी नहीं ये तेन वार्तकरचना माता जेड़ाया ओ जिकर पंजाबी दे आद काल देवेच कीता मिल जाया ठीक है जी ते अपां आज जी जो सिख्या ओदेवेच आपां नुक्ते नोट कार लवो समतों पहला पंजाबी साहती इतिहास कारी दूजी नमबर ते पंजाबी दे इतिहास फिरास दे काल वंड तीजे नमबर ते साहित नूग फान्नो काल्या लंण्य वंचर दे उधेयें है आधर नंबर थे काल बन्ट ते कालां दे नांकरं दे अदार यां टांग पांजी नंबर थे पन्जाब साहे दें थे देंप हाँ दा आध बिंदू. शेवे नमबर ते वार्तकर्च नामा, सत्मे नमबर ते आधकाल दी पाशा होर भी बहुत सारे नुक्ते आपां आई ते लेक्चर देवेच सांजे कीते या तहां नुए लेक्चर के में लगा मैंनों कमेंट बाक्स देवेच दसे ओ ते प्यारे दोस्तों आपां मैं ते लेक्चर काल कीती सी ना शुरू देवेच कोजी शक्षियत आनों उसे नमानत करना जिमें तुसी हिम्मत दे नाड़ पंजाबी दे लेकाम कार रहे हो इससे तरह हो भी बहुत सारे दोस्त ने पंजाबी दे लई नहीं आपने पंजाब दे लई भी काम कार रहे हो जो पंजाब ली काम कार रहे हो इससे जिकर जोग ने डॉक्टर विंदर सेंग तेड़े करियर गाइडेंस नौजवाना नों देके उत्षाहित कार रहे हो जिकर जोग ने बीबी रवनीत कौर जिना न पारा जानवरानों सहाइता करके उननों जखमी हुंदेने तो उननों दा इलाज करवा के लोकपला इदा कम कर रहे ने इस तरहें सद्धे कोड का लकलांतों मास्टर परमजी सेंग ने जो बच्चेयां दियां करियर खिड़ा करवा के रुजगार वालों तोर रहे ने सद्धे कोड सद्धे अपने लेक्चेर आर जड़े तो नूं ऑनलाइन वड़ों देने अपने सत्राम सिंग कैंसर ओ तोह डेवास्ते वड़ा वड़ा जो दन पा रहे ने उनना देवी मबार्कवाद उनननों वी शाबाश केनी बंदिया इस तो इलाबा सद्धे कोड होर बह बहुत शानदार पर आप यहां सलकार देने उनननों नाड लेके अपसनमानत करांगे लफजाएं दुनिया बलो ते लड़ी टीवी दे उपर जिनने वी लेक्चर ने इस सारे तो अड़ेली बिलकुल मुफ्त प्रवाइड करवा रही हैं ए लेक्चर तुसे मास्टर केटर ते तियारी कारनी होवे पंजाबी दि जूजीसी Northern सी नेट तियारी कारनी होवे पंजाबी दि पी टेट द सी टेट पञता प्रस फोर्जप परती हर तरहादा पेपर जो पंजाबी विशेज नर समधत हता एथे तुसी बलुकल मुफ्त पार्वाइड सहालिज दें ते